रूस और यूक्रेन बीच जारी जंग का असर पूरी दुनिया पर पड़ रहा है। जंग में सिर्फ एक वर्ग को नुकसान नहीं होता, बल्कि दोनों वर्गों को ही नुकसान होता है। एक ओर पश्चिमी देश यूक्रेन को बचाने के लिए अपने खजाने खोल रही है, तो वहीं दूसरी ओर रूस के खिलाफ कड़े से कड़े प्रतिबंध लगा रही है, जिससे उसकी अर्थव्यवस्था डगमगा जाएगी। लेकिन रूस को झटका तो जरूर लगेगा, लेकिन इसका असर पश्चिमी देशों के साथ ही पूरी दुनिया पर भी पड़ा है। रूस हथियारों से लेकर खाने पीने की चीज़ों के साथ ही उर्वरक को भी निर्यात करता है। इसके साथ ही पश्चिम देश ज़्यादातर रूसी तेल के भरोसे पर है। ऐसे में रूस पर प्रतिबंध लगातार ये न सिर्फ रूस को कमज़ोर किए, बल्कि खुद भी इस दलदल में फंस गए हैं। आलम यह है कि दुनिया महंगाई की मार झेल रहा है और इस वक्त ब्रिटेन की हालत ज़्यादा खराब है। दुनिया के धनी और विकसित देशों में शुमार ब्रिटेन में कम आय वाले अधिकतर लोग दो वक्त की रोटी के लिए संघर्ष करते नजर आ रहे हैं। ब्रिटेन में खाद्य संबंधित मुद्दों पर काम करने वाली संस्था the food foundation ने एक सर्वेक्षण में बताया कि हालात देश में बीस लाख से अधिक वयस्क भोजन का खर्च तक नहीं जुटा पा रहे। देश में ईंधन पर खर्च से बचने के लिए पकाए जाने वाले भोजन के बजाय बिना पकाए खाने वाले भोजन को प्राथमिकता दे रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक लाखों लोगों ने पहले की तुलना में खान पान में काफ़ी कटौती कर दी है। देश में खाद्य पदार्थों की कीमतों में सालाना सात प्रतिशत का इजाफा हो रहा है। बैंक ऑफ इंग्लैंड ने चेतावनी दी है कि आने वाले दिनों में मुद्रास्फीति दस तक पहुंच सकती है, क्योंकि ईंधन और भोजन की बढ़ती कीमतों ने घरेलू बजट पर काफ़ी दबाव डाला है। संस्था ने यह भी बताया कि ब्रिटेन के लोग खाना पकाने से परहेज कर रहे हैं। इसके विकल्प के रूप में ऐसे भोजन को प्राथमिकता दे रहे हैं जिन्हें पकाने की आवश्यकता नहीं होती। वहीं इस हालात में सरकार लोगों की मदद के लिए आगे आई है और अगले वित्तीय वर्ष में ईंधन और ऊर्जा में राहत देने के लिए बाईस सौ करोड़ डॉलर खर्च करेगी। जी हाँ, आपको बता दें कि आने वाले दिनों में ये समस्या सिर्फ यही नहीं रहेगी, बल्कि पूरे यूरोप में देखने को मिल सकती है, क्योंकि अमेरिका, नाटो संग पूरे पश्चिम देश इस वक्त रूस के खिलाफ हैं। ऐसा भी हो सकता है कि पुलिस भी आने वाले दिनों में पश्चिमी देशों के खिलाफ एक्शन लेते हुए कई चीज़ों को निर्यात करने से प्रतिबंध लगा दे। Bureau report, I P N.